Hello everyone, welcome to Tashu Academy banking and law. आप सभी व्यूअर का बहुत बहुत स्वागत है। ये वीडियो है Banking and Financial awareness का, जो रिलेटेड है आपके Central Bank of India के law officer scale II के एग्जाम से, जिसका Part-3 है। और लगातार मैं आपके लिए बैंकिंग और फाइनेंशियल के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं मैं आप तक पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूं। और आपका भी समय काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो लगातार इन प्रश्नों को अच्छे से लर्न करिए, अच्छे से पढ़िए, थोड़ा पढ़िए बट अच्छे से पढ़िए कि वो प्रश्न, वो क्वेश्चन आपको बहुत टाइम तक याद रहे और जब भी आपके एग्जाम में ये सारी चीज़ें पूछी जाएं तो आप वहां पर बहुत ईजिली से ये सारी चीज़ें कर पाएं। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक से सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, उसे जरूर ऐड कर लीजिएगा क्योंकि वहां पर ढेर सारी इंफॉर्मेशन शेयर की जाती है। Which of the following bank has been put under moratorium by the RBI? RBI यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के अंतर्गत पांच बैंकों को मोराटोरियम पीरियड के अंतर्गत रखा गया था। मोराटोरियम रिस्ट्रिक्शन लगा दिया गया था इन बैंकों पर क्योंकि इनकी जो फाइनेंशियल कंडीशन थी वो कुछ अच्छी नहीं थी, इसलिए आरबीआई ने इन पांच कोऑपरेटिव बैंकों पर रिस्ट्रिक्शन लगा रखा था, मोराटोरियम लगा रखा था कि आप जो है बहुत सारे लोगों को पैसा एक साथ नहीं दे सकते, तो बहुत सारी कंडीशन है वो आपके एग्जाम में नहीं पूछे जाएंगे। बट टोटल कितने बैंकों पर रिस्ट्रिक्शन लगाया गया था तो ये जरूर पूछा जाएगा। तो टोटल फाइव कोऑपरेटिव बैंक हैं, उनके नाम इस प्रकार हैं। यहां पर all of the above answer सही होगा। एचसीबीएल सहकारी बैंक, आदर्श महिला नगरी सहकारी बैंक, सिमसा सहकारी बैंक, उराव कोंडा सहकारी टाउन बैंक, शंकर राव मोहिते पाटिल सहकारी बैंक। तो टोटल ये फाइव कोऑपरेटिव बैंक है जिन पर आरबीआई के द्वारा रिस्ट्रिक्शन लगाया गया था। Which of the following bank is the first bank in India which is going to implement digital rupee of Reserve Bank of India? यहाँ बात हो रही है डिजिटल रूपी की, ठीक है, डिजिटल रूपी की बात हो रही है यहाँ पर, ये इनका सिंबल है। इंडिया का कौन सा पहला बैंक है जो आरबीआई के डिजिटल रूपी को इंप्लीमेंट करने जा रहा है? तो ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो वो बैंक कौन सा है? कोटक महिंद्रा बैंक, आप लोगों ने अब तक पढ़ लिया होगा। ये डिजिटल रूपी का साइन है। और सीबीडीसी क्या बोलेंगे? सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी। इसको लॉन्च करने के लिए जो है कोटक महिंद्रा बैंक सहित टोटल एट बैंकों को जो है ये आरबीआई ने ये काम सौंपा है कि आप जो है सीबीडीसी को इंप्लीमेंट करेंगे, यानी सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी को आप इंप्लीमेंट करेंगे। तो फर्स्ट बैंक कौन सा होगा वो हमें याद रखने की जरूरत है। तो फर्स्ट बैंक है कोटक महिंद्रा बैंक। कौन सा पहला बैंक हुआ? कोटक महिंद्रा बैंक हुआ। कितने बैंकों को टोटल इंप्लीमेंट करने के लिए, सीबीडीसी को इंप्लीमेंट करने के लिए ये काम सौंपा गया है? तो टोटल एट बैंकों को सौंपा गया है। कहां कहां पर ये पायलट प्रोजेक्ट सबसे पहले शुरू किया जाएगा? तो सबसे पहले मुंबई यानी महाराष्ट्र में, दिल्ली यानी दिल्ली, अहमदाबाद यानी गुजरात, ये तीन जगहों पे सबसे पहले डिजिटल रूपी को इंप्लीमेंट करने के लिए तीन जगहों पे ये चीजें शुरू की गई हैं आरबीआई के द्वारा। The following organization has launched Rail Post Gati Shakti Express Cargo Service product, a joint venture of Railway and India Post. यानी ये जो जॉइंट वेंचर लॉन्च किया गया है वो किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा मिलकर ये जॉइंट वेंचर किया जा रहा है? यानी यहां पर जो रेल पोस्ट गति Shakti express cargo service product है ये किन दो जॉइंट वेंचर के द्वारा किया जा रहा है? तो पहला तो हो गया इंडिया पोस्ट, और किसके साथ मिलकर ये कर रहा है? तो ये इंडियन रेलवे के द्वारा मिलकर ये जॉइंट वेंचर किया जा रहा है, यानी इंडियन रेलवे और इंडिया पोस्ट ये दोनों मिलकर ये जॉइंट वेंचर कर रहे हैं।
The following institutions has given its final approval to the National Stock Exchange to launch its social stock exchange. किस इंस्टीट्यूशन के द्वारा ये अप्रूवल दिया गया है, एक फाइनल अप्रूवल दिया गया है कि जो हमारा एनएससी है यानी नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है वो लॉन्च करेगा अपना सोशल स्टॉक एक्सचेंज। तो इनमें से किस इंस्टीट्यूशन के द्वारा ये अप्रूवल दिया गया है? इंस्टीट्यूशन है सेबी। ये सेबी के द्वारा अप्रूवल दिया गया एनएससी को कि वो अपना सोशल स्टॉक एक्सचेंज लॉन्च कर सकता है। Which of the following organization has celebrate financial literacy week? ये याद रखिएगा, financial literacy week from 13 to 17 फरवरी 2023, यानी इनमें से किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा एक वित्तीय साक्षरता सप्ताह यानी फाइनेंशियल लिटरेसी वीक मनाया गया है 13 से 17 फरवरी 2023 के बीच। तो वो कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है? तो वो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा। की थीम थी, ये जो हमारा फाइनेंशियल लिटरेसी वीक था, इनकी जो थीम थी वो थीम थी good financial behaviour your saviour. इतना बड़ा प्रश्न है बट मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूं, अगर आप ध्यान से सुन लेंगे तो इस प्रश्न को आप अपने एग्जाम में अगर आता है तो वहां पर आप आराम से कर पाएंगे। बात हो रही वोडाफोन आइडिया की, आप लोगों को पता है तो इस समय वोडाफोन आइडिया काफी डेट में डूबी हुई यानी कर्ज में डूबी हुई है। टोटल इनका जो बकाया है, जो ब्याज है 16,133 करोड़ है टोटल, इतना ज्यादा बकाया इनका है, ठीक है। तो सरकार ने क्या किया है, इनके इस बकाया को इक्विटी के रूप में जो है अपनी हरी झंडी दे दी है। अब सरकार इसमें अपना इंटरेस्ट दिखा रही है। तो अगर सरकार इसमें अपना इंटरेस्ट दिखा रही है तो सरकार की जो टोटल इसमें शेयर जो टोटल हो जाएगा, इसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का शेयर कितना हो जाएगा, ठीक है। ये प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है यहाँ पर। क्या होंगे आप, मैं दोबारा आपको बता देता हूं कि यहां पर वोडाफोन आइडिया जो है इस समय कर्ज में डूब रही है, जिससे उनका टोटल 16,333 करोड़ रुपए का बकाया है। अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसमें इक्विटी को अपनी मंजूरी दे दी है, जिससे अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का शेयर कितना हो जाएगा, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का यहां पर शेयर हो जाएगा 33%। वोडाफोन आइडिया में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का शेयर कितना हो जाएगा, 33%। Reserve Bank of India has issued licence to how many online payment aggregators? पर आरबीआई ने कितने number of online payment aggregator को लाइसेंस दिया है, तो टोटल वो है 32। 32 ऑनलाइन पेमेंट एग्रीगेटर को आरबीआई ने लाइसेंस दिया है। जान लीजिए पेमेंट एग्रीगेटर कौन होते हैं, तो जैसे अगर आप ऑनलाइन ई कॉमर्स होते हैं ना, बिजनेसेस होते हैं जहां पर ऑनलाइन आप सामान गुड्स कोई बुक करते हो, जैसे अगर अमेजन है, ठीक है, अमेजन पे आपने कोई गुड्स बुक किया तो जब ऑनलाइन पेमेंट करते हैं तो डायरेक्ट आप अमेजन को पे नहीं करते हैं, ठीक है, आप किसी थर्ड पार्टी को पे करते हैं। यहाँ अमेजन एक पेमेंट एग्रीगेटर हो सकता है, बट आप जो पेमेंट करते हैं वो थर्ड पार्टी पेमेंट करते हैं, तो जिसके थ्रू पेमेंट होकर जाता है वही होते हैं पेमेंट एग्रीगेटर्स। सिंपल लैंग्वेज में अगर कहें तो जो कंपनियां होती हैं ना, कस्टमर से पेमेंट को एक्सेप्ट करती हैं और ये जो है, जो हमारा ई कॉमर्स होते हैं, ई मर्चेंट होते हैं, उन तक वो पेमेंट को पहुंचाने का काम करती हैं online payment aggregators. A portal by the name of Insurance Regulatory and Development Authority, IRDA का आप लोगों ने नाम सुना है, ठीक है। तो आईआरडीए के द्वारा एक पोर्टल लॉन्च किया गया है जो क्या करेगी, जो करेगी health and general insurance business, ठीक है, यानी एक जीवन स्वास्थ्य और सामान्य बीमा व्यवसाय का जो इस समय बिजनेस है उसमें जो सिक्योरिटी का जो डिफरेंस है ना उसको दूर करने की कोशिश की जाएगी। तो उसके द्वारा एक पोर्टल लॉन्च किया गया है आईआरडीए के द्वारा। उसका क्या नाम है? उसका नाम है बीमा सुगम। बीमा सुगम नाम है, यानी बी आंसर बिल्कुल सही है। इतना याद रखिएगा जो आईआरडीए है, insurance regulatory and development authority, इसके द्वारा एक पोर्टल लॉन्च किया गया जिसका नाम है बीमा सुगम। और ये करेगा क्या? ये एड्रेस करेगा जो सिक्योरिटी गैप है हमारे प्रेजेंट लाइफ में, हेल्थ में और जनरल इंश्योरेंस में, इनको क्या करेगा? दूर करेगा। आज के वीडियो में बस इतने ही प्रश्न हैं और सारे प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट हैं। कब और कहां कैसे क्या क्वेश्चन आने हैं कुछ पता नहीं है, इसलिए पढ़ते रहिए। जितना आपको मिल रहा है बैंकिंग अवेयरनेस उन सबका रिवीजन करते रहिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। God bless you to all. Thank you for watching.